नमस्कार, आप देख रहे हैं D N X T V. मैं हूं निशा। बात करेंगे बड़ी खबर में कौन सी खबर रही सुर्खियों में। मुख्यमंत्री बघेल ने निगम मंडलों के नवनियुक्त अध्यक्ष, उपाध्यक्ष एवं सदस्यों को दी बधाई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने विभिन्न आयोग, निगम एवं मंडलों के नवनियुक्त अध्यक्ष, उपाध्यक्ष एवं सदस्यों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी। बता दें कि छत्तीसगढ़ सरकार की ओर से निगम मंडलों के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्यों की सूची जारी कर दी है। निगम मंडल की पहली सूची जारी की गई है। निगम मंडल में बत्तीस नेताओं को जगह मिली है। कोविड उन्नीस मरीजों के लिए अमेरिका से आए पोर्टेबल वेंटिलेटर। एम्स रायपुर को यू एस ए एड के दस पोर्टेबल वेंटिलेटर मिले। कोविड उन्नीस रोगियों के लिए उपयोगी साबित होंगे। सभी वेंटिलेटर अमेरिका से आए हैं। पोर्टेबल वेंटिलेटर का उपयोग रोगियों को शिफ्ट करने में किया जा सकेगा। नए वेंटिलेटर मिलने से एम्स की क्षमता बढ़ेगी। पोर्टेबल वेंटिलेटर आ जाने से छत्तीसगढ़ में कोरोना के मरीजों को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने में अब और आसानी होगी। छत्तीसगढ़ में परिवहन विभाग में हुआ प्रमोशन, राज्य सरकार ने जारी किया आदेश। छत्तीसगढ़ शासन ने परिवहन अपर आयुक्त द्वारा जारी किए गए एक ताजा आदेश में प्रदेश के छब्बीस एस आई को आर टी ओ इंस्पेक्टर के रूप में प्रमोट किया गया है। अब इस आदेश के जारी होने के बाद वे नई भूमिका में अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करेंगे। आपको बता दें कि कल पंद्रह जुलाई को जारी किया गया यह आदेश परिवहन आयुक्त के कार्यालय से निकला है। राजीव भवन में कांग्रेस की बड़ी बैठक, सी एम बघेल और पी सी सी मरकाम मौजूद। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और पी सी सी चीफ मोहन मरकाम की मौजूदगी में राजधानी रायपुर के राजीव भवन में कांग्रेस की बड़ी बैठक हुई, जिसमें जिला कार्यकारिणी का गठन, ब्लॉक अध्यक्षों की नियुक्ति के अलावा अगस्त में बाईस जिलों में जिला कांग्रेस कमेटी का कार्यालय बनाए जाने हैं, उसके बारे में समीक्षा हुई। न्यायिक मजिस्ट्रेट के सरकारी बंगले से लाखों की चोरी। बिलासपुर में मजिस्ट्रेट के घर पर चोरों ने धावा बोला है। कोटा न्यायिक मजिस्ट्रेट आशीष डेहरिया के शासकीय बंगले से सवा लाख का माल ले उड़े चोर। घटना तेरह जुलाई की बताई जा रही है। पुलिस को अब तक चोरों का कोई सुराग नहीं मिला है। कोटा थाना इलाके के इस मामले में पुलिस तेजी से जांच में जुट गई है। चोर रुपए पैसे के अलावा जज के दो सूट भी ले गए हैं। इनमें बीस हजार रुपये थे। सूट की कीमत एफ I R में तीस हजार रुपये बताई गई है। उनके बंगले में काम करने वाले नौकर ने थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है। पायलट को मनाने की कोशिश जारी, प्रियंका ने वेणुगोपाल और अहमद पटेल को दी जिम्मेदारी। राजस्थान में सियासी उठापटक जारी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच तलवारें खींच गई है। दोनों के बीच सुलह की कोशिश का बेड़ा खुद कांग्रेस महासचिव और यू पी प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा ने उठाया है। प्रियंका ने के सी वेणुगोपाल और अहमद पटेल को सचिन पायलट से बात करने के लिए कहा है।
इससे पहले भी प्रियंका गांधी वाड्रा ने सचिन पायलट से बात की थी, लेकिन सचिन पायलट नहीं माने थे। ट्विटर अकाउंट पर हैकर्स का हमला, कई बड़ी हस्तियों का अकाउंट हुआ hack. Micro blogging site Twitter के लिए बुधवार की रात पूरी तरह से भयावह रही। बराक ओबामा, बिल गेट्स समेत दुनिया के कई दिग्गजों के ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया गया, जिसके बाद कई घंटों तक ट्विटर ने कुछ ब्लू टिक वाले अकाउंट्स को लिमिट कर दिया, यानी वे ट्वीट नहीं कर पाए। अकाउंट हैक करने के बाद सभी अकाउंट से ट्वीट कर बिटकॉइन के रूप में पैसा मांगा जा रहा था। हालांकि अभी फौरी तौर पर इस मुश्किल को दूर कर लिया गया है। नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी राजकुमार राव की फिल्म लूडो, शेयर किया लुक। बुधवार को बॉलीवुड के कई स्टार्स जैसे राजकुमार राव, काजोल, जाह्नवी कपूर, नवाजुद्दीन सिद्दीकी संग अन्य ने नेटफ्लिक्स को लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट किए थे। सभी ने अपनी अपनी वीडियो शेयर करते हुए नेटफ्लिक्स से सवाल किया था कि वे अब तक सब कुछ छुपा कर रखेगा। इसके साथ ही उन्होंने हैशटैग कम ऑन नेटफ्लिक्स का इस्तेमाल भी किया था। इससे फैंस को समझ आ गया था कि इन स्टार्स से जुड़ी फिल्मों का ऐलान नेटफ्लिक्स पर किया जा सकता है और अब ऐसा ही हो गया है। एक सीन को शेयर करते हुए राजकुमार राव ने लिखा, देखिए चार खिलाड़ियों को अपनी किस्मत को एक ऐसे गेम में आजमाते हुए जहां कुछ भी संयोग नहीं है और सब कुछ प्लान किया हुआ है। लूडो जल्द नेटफ्लिक्स पर। बॉलीवुड एक्ट्रेस रिया चक्रवर्ती को मिल रही है रेप और जान से मारने की धमकी। बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद उनकी कथित girlfriend Rhea Chakraborty social media पर लोगों के निशाने पर है। हाल ही में सुशांत के निधन को एक महीना पूरा होने पर उन्होंने सुशांत के लिए एक इमोशनल नोट सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसके बाद भी वे ट्रोलर्स के निशाने पर रही। हाल ही में रिया को सोशल मीडिया पर रेप और जान से मारने की धमकी मिली है, जिसके बाद उन्होंने इस मामले में साइबर क्राइम से मदद की गुहार लगाई है। आज की बड़ी खबरों में इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे आने वाले वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करिए।